हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे बायोलॉजी जो कि class 10 का होगा और ये चैप्टर फर्स्ट का जो है ये पार्ट थ्री होगा। जो आपका फर्स्ट चैप्टर का नाम है life process and nutrition. क्या नाम है? Life process and nutrition, जो कि आपका पार्ट थर्ड होगा। और यह एग्ज़ाम जो है bihar_board examination 2023-24, 24 में जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा। और इससे जो है का, काफ़ी सारा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपको हम इसमें बता भी देंगे कि कौन सा क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा। तो देखिए आप लोग इस वीडियो को जो है पूरे अंत तक देखिएगा, काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो देखिए इसमें सबसे इससे पहले वीडियो में जो है आपको मिल जाएगा कि इससे पहले जो है हम आपको पढ़ा दिए हैं कि जीवों में पोषण किस प्रकार से होता है या फिर पोषण कितने प्रकार के होते हैं। तो इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन में जो है आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो आप आसानी से उसे जो है देख पाइएगा। तो देखिए आज जो हम लोग का टॉपिक होगा वो Digestive system होगा। देखिए सबसे पहले समझते हैं कि Digestive system जो है ये कहते किसे हैं। तो वैसे अंग जो भोजन के पचाने में मदद करता है, वे सभी अंग जो भोजन को पचाने में मदद करेगा वही सम्मिलित रूप से जो है क्या कहलाता है, तो वो पाचन तंत्र कहलाता है, जिसमें जटिल भोजन रस इसे जो है जटिल जटिल भोजन को जो है सरल सरल में जो है इसे तोड़ देता है, यानी छोटा छोटा करना ही क्या कहलाता है, तो भोजन का पाचन कहलाता है। अब देखिए पाचन तंत्र को दो भागों में बांटा गया है। कितने भागों में? दो भाग भागों में। एक को कहते हैं आहार नाल। क्या कहते हैं? आहार नाल, या इसे इंग्लिश में जो है एलिमेंट्री कैनल कहते हैं। क्या कहते हैं? Alimentary canal. और दूसरा जो होता है संबद्ध पाचक ग्रंथियाँ, जिसमें जो है कई सारा डाइजेस्टिंग ग्लैंड आ जाते हैं। तो देखिए देखते हैं सबसे पहले कि आहार नाल क्या होता है। तो आहार नाल जो है इसे इंग्लिश में एलिमेंट्री कैनल कहते हैं। इसे किसे क्या किसे कहते हैं, तो यह मुख गुहा से प्रारंभ होकर गुदा तक जाता है। कहाँ तक जाता है? मुख गुहा से प्रारंभ होता है और गुदा तक जाता है। इसकी लंबाई बत्तीस फीट या आठ से दस मीटर होता है। इसमें आहार नाल अमावस्या छोटी अमावस अमा अमावस छोटी आंत, बड़ी आंत और गुदा होता है। इसमें क्या होता है? छोटी आंत, बड़ी आंत और गुदा होता है, जिसमें से आपका अमाशय भी होता है और छोटी आंत, बड़ी आंत और गुदा तक जो है ये इसका फैलाव होता है। और दूसरा जो होता है आपका संबद्ध पाचक ग्रंथियाँ यानी डाइजेस्टिव जो ग्लैंड होता है वो कौन कौन सा आ जाएगा, तो जैसे ये भोजन को पचाने में क्या करेगा, मदद करेगा। लार ग्रंथियाँ आ जाएगा, अग्नाशय रस आ जाएगा, पित्ताशय आ जाएगा आदि और बहुत सारा भी आता है जो कि आपको हम इस पूरे वीडियो में बताएंगे। तो ये आपका क्या हो जाता है, संबद्ध पाचक ग्रंथियाँ हो जाता है। अब हम बारी बारी से पढ़ना करें पढ़ना शुरू करेंगे, जिसमें से सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे कि आहार नाल क्या है। तो देखिए आहार नाल में जो पहले आने वाला जो है वो आपका मुख होता है। वो क्या होता है? मुख होता है, जिसे बक्कल कैविटी कहते हैं। और कैविटी क्या होता है, तो कैविटी कैविटी जो है उसे कहते हैं आपके शरीर में जो भी खाली स्थान होता है वो सारा का सारा क्या कहलाता है, तो सारा का सारा जो है आपका कैविटी कहलाता है। जैसे कि ये मस्तिष्क जो है ये खाली होता है, तो इस खाली स्थान को या मुख का जो है ये खाली होता है, तो इसे कहते हैं बक्कल कैविटी। और जो जो आपका चेस्ट होता है, चेस्ट चेस्ट को कहते हैं थोरेसिक कैविटी। क्या कहते हैं? थोरेसिक कैविटी। और जो आपका आमाशय होता है यानी जो पेट होता है उसे कहते हैं एब्डोमेन कैविटी। और ऊपर जो मस्तिष्क आपका खाली होता है उसे कहते हैं क्रेनियम कैविटी। तो ये चार जो है कैविटी होते हैं, जिसमें से सबसे पहला जो हम लोग का होगा वो मुख गुहा यानी बैक बक्कल कैविटी क्या होता है। तो देखिए समझ लीजिए बैक बक्कल कैविटी क्या होता है। पाचन मुख गुहा से प्रारंभ हो जाता है, यानी जब भी हम कोई भोजन खाते हैं या भोजन करते हैं तो वो कहाँ से पा, पाचन की क्रिया शुरू हो जाता है, तो वो आपका मुख गुहा से हो जाता है। यानी सबसे पहले भोजन को हम कहाँ तोड़ते हैं, तो मुंह में तोड़ते हैं, तो मुंह से इसका क्या हो जाएगा, पाचन प्रारंभ हो जाएगा। मुख गुहा एक खाली जगह होता है। मुख मुख गुहा कैसा है, तो एक खाली जगह है जिसमें जीभ तीन जोड़ी लार ग्रंथियां तथा दांत होते हैं। यानी इसमें जीभ भी होता है, तीन जोड़ी लार ग्रंथियां होती है और दांत होती है। किसमें? मुख गुहा में। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे कि लार ग्रंथियां, क्या पढ़ेंगे? लार ग्रंथियां। तो लार ग्रंथि या फिर सलाइवरी ग्लैंड। तो देखिए यह ग्रंथि से प्रतिदिन एक से डेढ़ लीटर या तो एक लीटर या फिर एक से एक डेढ़ लीटर जो है प्रत्येक दिन लार निकलता है। क्या निकलता है? लार निकलता है, जिसमें लार ग्रंथियां से लाइसोजाइम, टाइलिन, डायस्टेज तथा म्यूलिन नामक एंजाइम जो है निकलता है। कौन कौन सा निकलता है? लाइसोजाइम, टाइलिन, डायस्टेज और म्यूलिन। म्यूलिन नामक ये जो है चार एंजाइम निकलते हैं। इसमें सर्वाधिक मात्रा में सर्वाधिक मात्रा में जो है आपका लाइसोजाइम निकलता है। क्या निकलता है? लाइसोजाइम निकलता है। तो देखिए लाइसोजाइम, लाइसोजाइम का जो है लाइसो, यहाँ जो है आपका लाइसोसोम लिखा है, लेकिन होता है यहाँ पे लाइसोजाइम है। क्या है? लाइसोजाइम। लाइसोजाइम का काम होता है कि कीटाणु को मारना। ये हम जो भोजन करते हैं तो इसमें जो भी कीटाणु चला जाता है उसे मारने का काम कौन करता है? तो लाइसोजाइम करता है। कौन करता है? लाइसोजाइम। लाइसोजाइम जो है इसे मारने का काम करेगा। जबकि टाइलिन, टाइलिन और डायस्टेज, टाइलिन और डायस्टेज का काम होता है स्टार्च को शर्करा में बदल देना। किसमें बदल देना? स्टार्च को शर्करा में बदलने का काम किसका होता है? तो टाइलिन और डायस्टेज का होता है। और म्यूलिन का काम होता है भोजन को चिपचिपा बनाना। यानी जब भी हम कोई सूखा भोजन खाते हैं तो भोजन जैसे ही आप मुंह में डालते होंगे तो भोजन क्या हो जाता है? चिपचिपा हो जाता है, यानी चिपचिपा हो जाता है। ये किसका काम है? तो ये जो है आपका म्यूलिन का काम है। और नेक्स्ट जो है अब देखिए दांत, दांत क्या होता है? तो दांतों का जो अध्ययन होता है इसके अध्ययन को ओडेंटोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? ओडेंटोलॉजी। और दांत जो आपका बना होता है वो कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। किसका बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट जो है इसमें पचासी परसेंट होता है। कितना परसेंट होता है? पचासी परसेंट। जबकि दस परसेंट जो है सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट का योगदान कितना होता है? तो दस परसेंट होता है। और दांतों का जो क्षरण होने लगता है वो जो है आपका क्षरण होने लगता है क्लोरीन गैस के कारण। किसके कारण होता है? क्लोरीन गैस के कारण। या फिर मान लीजिए चॉकलेट उकलेट खाते हैं, चॉकलेट वैसे नहीं खाना चाहिए, अगर चॉकलेट खाते हैं तो आपका जो है दांत में ये शर्करा जो होता है यानी जो चीनी के चीनी मीठा पदार्थ होता है जिसे शर्करा कहते हैं, ये इसमें आकर के बैठ जाता है, जिसके कारण यहाँ जो है ये दांत धीरे धीरे इसमें जो है सड़ने लगता है।
अब थोड़ा सा समझते हैं कि दांतों का जो है परत, कौन सा परत क्या कहलाता है। तो देखिए दांत का जो है सबसे ऊपरी परत जो आपको व्हाइट कलर का दिखता है ये कहलाता है इनामेल। क्या कहलाता है? इनामेल। और इसके बीच वाले जो परत होते हैं इसे डेंटाइन कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? डेंटाइन। और दांत का अंदर वाला जो पीला वाला भाग आपको दिख रहा है ये कहलाता है पल्प। ये क्या कहलाता है? पल्प कहलाता है। और ऊपर जो आ, ये जो आपको थोड़ा थोड़ा सा मतलब पतला सा रेशा की तरह ये जो दिख रहा है इसे कहते हैं ब्लड सप्लाई एंड नर्व, यानी ब्लड सप्लाई। इसमें क्या होगा, ब्लड का जो है सप्लाई करता है। कहाँ तक? दांत तक जो है ब्लड का सप्लाई कौन करेगा? तो ब्लड सप्लाई एंड नर्व करेगा। और इस पीले वाले को भाग को क्या कहते हैं? तो इसे पल्प कहते हैं। और इसके मध्य वाले भाग को क्या कहते हैं? तो इसे जो है डेंटाइन कहते हैं। और सबसे बाहरी भाग को क्या कहते हैं? तो इनामेल कहते हैं। जबकि जो है सबसे जो मजबूत होता है यानी सबसे जो कठोर भाग होता है वो कौन सा होता है? आपका इनामेल होता है। कौन सा होता है? इनामेल, जो कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। किसका बना होता है? कैल्शियम फॉस्फेट का। और ये इनामेल जो है दांतों की रक्षा करता है। किसका रक्षा करता है? दांतों का रक्षा करता है। नेक्स्ट देखिए, मानव शरीर का सबसे कठोर भाग दांत का इनामेल, इसे जो है इनामेल होता है जो कैल्शियम फॉस्फेट का बना होता है। इना इनामेल दांत की रक्षा करता है। क्या करता है? दांतों की रक्षा करता है। अब देखिए दांत जो है आप देखते होंगे कि दांत जो है आपका दो बार मतलब जन्म लेता है। एक बार जब जन्म लेता है तो उसे कहते हैं डाइफ्योडेंट। क्या कहते हैं? डाइफ्योडेंट। वैसे दांत जो जीवन में दो बार आते हैं, यानी कितने बार आएंगे? दो बार। तो आप देखते होंगे कि एक बार आप जब छोटे रहे होंगे तो जो आपको बीस दांत होता है, कितना दांत होता है? बीस दांत होता है। और जो बीस दांत होता है इसे ही हम लोग कहते हैं दूध का दांत। क्या कहते हैं? दूध का दांत। और ये करीब जो है आपका आठ से दस साल के अंतराल में जो है ये टूट जाता है। और इसके बाद फिर से देखते होंगे कि नया दांत हो जाता है। और जैसे ही नया दांत होगा तो अगर वो बाय the way किसी का टूट जाता है तो वो फिर दोबारा नहीं होता। यानी जो एक बार हुआ और जो बचपन में हुआ उसे उसे कहते हैं डाइफ्योडोंट। और इसी को कहा जाता है, देहात में कहा जाता है दूध के दांत। क्या कहा जाता है? दूध के दांत। और इसकी संख्या जो है बीस होती है। कितनी होती है? बीस होती है। इसके बाद जो है मोनोफायोडोंट। मोनोफायोडोंट जो होता है ये जीवन काल में एक ही बार होता है। कितना बार होता है? एक ही बार होता है। यानी एक बार अगर ये टूट गया ना तो फिर दोबारा दांत नहीं निकल सकता है। तो देखिएगा आप लोग तोड़िएगा नहीं, एक ही बार होता है। और इसे मोनोफ्योडोंट कहते हैं। और ये इसे अकल दांत भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अकल का दांत। यानी जब अकल हो जाता है, यानी दस से बारह साल का आप हो जाते हैं तो ये सारा का सारा दांत टूट करके और नया दांत हो जाता है। और ये एक बार टूटता है तो फिर दोबारा नहीं होता है। आप देखे थे कि डाइफ्योडोंट जो है एक बार टूट जाने के बाद दोबारा भी हो जाता है, लेकिन ये दांत आपका नहीं होगा। और ये अब अब देखते हैं कि दांत कितने प्रकार के होते हैं। तो दांत जो है आपका चार प्रकार का होता है। सबसे पहला दांत जो होता है उसे इंसीजर कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? इंसीजर। और दूसरा जो होता है उसे कैनीन कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? कैनीन। और तीसरा जो होता है उसे कहते हैं अग्रचवर्णक। क्या कहते हैं? तीसरा को अग्रचवर्णक कहते हैं या फिर प्रीमोलर कहते हैं। और चवर्णक को मोलर कहते हैं। क्या कहते हैं? मोलर।
अब आइए थोड़ा सा समझते हैं कौन सा दांत जो है आपका इंसीजर है, कौन सा कैनिन है, इसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। देखिए इस तरह जो है सबसे आगे का जो दो दांत होता है इसे कहते हैं इंसीजर। क्या कहते हैं? इंसीजर। यहाँ से जो है हम आपका एक भाग का दांत बताते हैं। इसी तरह से जो है ऊपर भी होगा, नीचे भी होगा। तो देखिए एक साइड में ये क्या होगा, दो दांत जो है इंसीजर होगा, तो इधर भी क्या होगा, दो दांत जो है आपका इंसीजर होगा। और ये साइड में जो होता है ये कैनिन होता है, और ये कैनिन जो है नोकीला होता है। कैसा होता है? नोकीला। जानवरों में जो है ये, ये थोड़ा सा बड़ा होता है, जबकि जापान की जो लड़कियां होती है इसे जो है इसे स्टाइल की तरह जो है इसे छेप छेप करके अच्छा बना लेता है, यानी छील दिया जाता है तो स्टाइलिश थोड़ा सा दिखने लगता है। तो ये कौन सा दांत होता है? कैनिन होता है। और इधर एक होगा कैनिन, तो इधर भी क्या होगा, एक कैनिन होगा। और ये जो दो आप दांत दिख रहे हैं, देख रहे हैं, तीर का चिन्ह दे करके दिखाया गया है, इसे कहते हैं प्रीमोलर। इसे क्या कहते हैं? प्रीमोलर। तो इधर भी दो क्या होगा, इधर भी दो जो है आपका प्रीमोलर होगा। और इसके बाद तीन जो है ये आपका होता है मोलर। क्या होता है? मोलर। अब थोड़ा सा समझ लेते हैं कि कौन सा दांत जो है कब निकलेगा। तो देखिए इंसीजर जो है आपका जब बचपन में, बचपन में छोटे बच्चे जो होते हैं उसका जो है फ्रंट का दांत देखिएगा, दो दांत ऊपर और दो दांत नीचे पहले निकल जाता है। फिर धीरे धीरे जो है ये चार हो जाता है, चार इसकी संख्या हो जाती है, दो आ, देखिए यहाँ जो है ये चार क्या हो जाएगी, इसकी संख्या हो जाएगी। ये और ये साइड वाला जो है इसका काम होता है चीरना फाड़ना। क्या होता है? चीरना फाड़ना। जबकि फ्रंट का जो दो चार है इसका काम होता है काटना। देखते होंगे कोई भी चीज़ आप खाते हैं तो अगर दांत से काटने का काम करते हैं तो आगे का चार दांत करता है। जबकि अगर मान लीजिए जैसा कि आप ईख खाते हैं, क्या खाते हैं, ईख तो खाए ही होंगे, तो ईख अगर छीलते हैं तो देखिएगा इसे साइड से छीला जाता है, जो नोकीला दांत होता है उसके द्वारा छीला जाता है। और जो प्री मोलर होता है, प्री मोलर यानी चवर, अग्र चवर्णक, इसे क्या कहते हैं, अग्र चवर्णक। अग्र चवर्णक का जो काम होता है ये किसी भी चीज़ जैसे हम खाते हैं तो चबाने का काम जो करते हैं वो कौन करता है, अग्र चवर्णक करता है। और ये जो मोलर होता है, मोलर आप मोलर मोलर का भी काम होता है कि चबाने का ही काम करता है। लेकिन सबसे लास्ट का जो मोलर होता है ये आपका करीब तेईस से जो है चौबीस साल की उम्र में निकलता है और ये काफ़ी ज़्यादा दर्द देता है। यानी ये जब जो निकलेगा तो जैसे लगेगा कि किसी पृथ्वी को चीरते हुए निकल रहा है। यानी ये निकलने में करीब जो है तीन से चार महीने का समय ले लेता है और काफ़ी ज़्यादा सबसे पहले जो है ये अपना जगह बनाता है, उसके बाद एक दो मंथ बाद जो है हल्का सा निकलता है। इस तरह से तीन चार मंथ जो है ये ले, ले, ले ही लेता है। अब देखिए थोड़ा सा और बात समझिए कि जो आगे का दांत होता है ये आप देखिएगा तो ये आपका जो है नाक के सामने का दांत होता है, तो इसे कहते हैं नोज टीथ। इसे क्या कहते हैं, नोज टीथ कहते हैं। और जो ये आपका कैनिन दिख रहा है, कैनिन को कहा जाता है आई टीथ। क्या कहा जाता है, आई टीथ, क्योंकि ये जो है आँख के सामने होता है। और जो प्री मोलर होता है, प्री मोलर को जो है चिक टीथ कहा जाता है। क्या कहा जाता है, चिक टीथ कहा जाता है, क्योंकि ये जो है गाल के पास होता है। और जो आपका मोलर होता है, मोलर को कहा जाता है विजडम टीथ। क्या कहा जाता है, विजडम टीथ। विजडम टीथ क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये तब होता है जब आपको अकल उकल हो जाता है तब होता है, क्योंकि तेईस चौबीस साल में होता है तो ये अकल तो हो ही जाएगा, तो इसे क्या कहा जाता है, विजडम टीथ कहा जाता है। अब थोड़ा सा देखिए अब जो होता है ये दांत का कुछ फार्मूला भी होता है। जैसे आप दांत का फार्मूला देखिएगा तो आ, सबसे पहले क्या होना चाहिए, सबसे पहले से जो है आपका इंसीजर होना चाहिए, इसके बाद क्या होना चाहिए तो कैनिन होना चाहिए, इसके बाद जो है प्री मोलर होना चाहिए और इसके बाद जो है मोलर होना चाहिए। यही क्या हो जाएगा, जितना ऊपर होगा उतना ही क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा, इतना ही ऊपर और इतना ही क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा। अब यदि देखिएगा बच्चे में इसकी संख्या क्या होगी, तो बच्चे में जो है इसका फार्मूला तो देखिएगा सामने का दो दांत होगा, एक तो आपका कैनिन होगा और इसमें जो है प्री मोलर नहीं रहता है, यानी छोटका बचवा जो होता है उसमें क्या होता है, प्री मोलर नहीं होता है, और मोलर की संख्या उसमें दो होती है। कितनी होती है, दो होती है। तो देखिएगा ऊपर एक जीरो और दो, देखिए गिन लीजिए, दो एक तीन, तीन और दो पाँच, ये जो है एक साइड का दांत है, तो ये कितना हो गया, तो पाँच हो गया छोटका बचवा में, तो इस साइड पाँच हो गया, इस साइड पाँच हो गया, तो पाँच पाँच कितना हो गया, दस हो गया, और जितना नीचे है उतना ही ऊपर होगा, तो दस दस कितना हो जाएगा, बीस, यानी छोटका बचवा में कितना होता है पहले दांत, बीस होता है। अगर हम देखना चाहें वयस्क मनुष्य में, तो वयस्क मनुष्य में जो है आपका कैनिन होता है दो गो, इंसीजर होता है एक, और प्री मोलर होता है दो, और मोलर होता है तीन, यानी दो एक दो तीन, ये जो है वयस्क मनुष्य में दांत का सूत्र हो गया। तो दो एक तीन, तीन दो पाँच और पाँच तीन आठ, एक साइड यदि आठ तिथ हो गया तो दूसरा साइड भी क्या होगा, आठ होगा, आठ आठ सोलह और सोलह और नीचे और सोलह ऊपर कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। तो इस तरह से ये क्या हो गया आपका जो है ये दांत का फार्मूला हो गया। यदि देखेंगे कि ये कौन सा दांत कितना होता है, तो देखिए सामने का ये दांत जो है चार होता है, तो चार नीचे और चार ऊपर, यानी इसकी संख्या कितनी हो गई, तो इसकी संख्या जो है आठ हो गई। कितनी हो गई, आठ, और ये एक इधर और एक इधर दो हो गया, और दो नीचे तो दो ऊपर भी हो जाएगा, तो ये आठ आठ दो कितना हो गया, तो ये जो है आपका दो हो जाता है। और यदि प्री मोलर को देखिएगा तो देखिए यहाँ दो है और इस साइड भी तो दो होगा, तो दो दो चार हो गया, और चार कहाँ होगा, ऊपर, तो कुल मिला के ये कितना हो गया, आठ हो गया। और मोलर को देखिएगा तो ये तीन होता है इस साइड और तीन इस साइड, तो तीन और तीन छः हो गया, और छः नीचे हो गया तो छः ऊपर भी हो गया, यानी छः छः कितना हो गया, तो बारह हो गया। अब देखिए बारह आठ बीस, बीस और दो बाईस, और बाईस आठ कितना हो गया, तो तीस हो गया, तीस। और ये जो है आपका चार हो जाएगा ना, यहाँ एक है और एक यहाँ है, तो दो और दो तो ऊपर भी होगा, चार, यानी ये कुल मिला के कितना हो जाएगा, तो बत्तीस हो जाएगा। यानी एक वयस्क मनुष्य में दांतों की संख्या कितनी होती है, तो बत्तीस होती है। यदि बात किया जाए कि पूरे जीवन काल में, मतलब जब से जन्म लिया और मृत्यु तक जो है कुल दांतों की संख्या कितनी हो जाएगी, तो बचपन में आपके पास बीस दांत हो गया, और जब सियाने होंगे तो कितना होगा, बत्तीस, यानी कुल मिला के कितना हो जाएगा, बावन दांत। यानी पूरे जीवन काल में कितना दांत, बावन दांत, जबकि एक वयस्क मनुष्य में कितना दांत, तो बत्तीस दांत हो जाएगा। तो देखिए ये आपका पूरे दांत खत्म हो गया। अब देखिए जीभ, जीभ के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, जीभ क्या होता है। तो देखिए जीभ जो है एक प्रकार का संवेदी अंग है जो हमें किसका जानकारी देता है, तो स्वाद की जानकारी देता है। इस पर बहुत छोटे छोटे जो है दानेदार आकृति होती है, जिसे क्या कहते हैं, तो जिसे जिसे जो है स्वाद कली या टेस्टी वुड कहते हैं। क्या कहते हैं, टेस्टी वुड कहते हैं किसे, स्वाद कली को। ये छोटा छोटा सा दाना के जैसा होता है जो हमें स्वाद बताता है। यही जब आप गर्म चाय वाय पी लेते हैं तो आपका क्या हो जाता है, टेस्टी वुड जो है मुरझा जाता है, जिसके कारण आपको जो है स्वाद का पता ही नहीं चलते रहता है। तो देखिए ये इस तरह से जो है आपका क्या होता है, जीभ होता है। और जीभ में जो है कई सारा भाग होता है। जैसा कि सबसे पहले हम आपको दिखा दें कि टेस्टी वुड क्या होता है। तो देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है, टेस्टी वुड है। इसमें देखिए छोटा छोटा सा दाना के जैसा दिख रहा है, यहाँ थोड़ा सा बड़ा बड़ा दाना है और यहाँ देखिए ये छोटा छोटा दाना है। तो इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है टेस्टी वुड। अब इसे जो है देखिए कितने भागों में बांटा गया है। तो ये जो है हमें स्वाद का पता बताता है। जो सबसे पीछे का होता है, जो सबसे पीछे का देखिएगा भाग, तो दांत जो है आपको बीटर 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 का स्वाद दिखाता होगा, यानी कड़वा। क्या दिखाता होगा, कड़वा। जब भी आप कोई तीखा सामान खा लेते हैं तो आपका जो है गर्दन में तीखा लगता है। क्या लगता है, गर्दन में, क्योंकि यहाँ जो है ये कड़वा बताता है। और जो इस साइड का, इस साइड का जो भाग होगा वो आपका श्योर बताएगा। क्या बताएगा, श्योर यानी खट्टा बताएगा। क्या बताएगा, खट्टा। यदि आप कोई खट्टा पदार्थ खा लेते हैं तो इस साइड से आपको पता चलता है। और इस साइड का जो है आपको यहाँ तक का स्लेटी बताता है। क्या बताता है, स्लेटी। स्लेटी यानी नमकीन बताता है। कोई भी नमकीन पदार्थ खाते हैं तो आपको यही जानकारी देता है। और जो आपका फ्रंट का भाग होता है तो फ्रंट का भाग जो है आपका स्वीट बताता है, यानी मीठा। आप जब कुछ भी खाते होंगे तो आपको जल्द ही पता चल जाता है कि आपने मीठा कोई पदार्थ खा लिया। जिस तरह से इधर है सेम इस प्रकार से भी इधर भी होगा और सेम तरीका से ये भी बताएगा। और जो बीच वाला भाग होता है, बीच वाला जो भाग है आपका कोई स्वाद नहीं बताता है, तो इससे जो है हमें कोई स्वाद की जानकारी नहीं मिलेगी। और जब आप गर्म चाय भी पी लीजिएगा तो ये जो है आपका टेस्टी वुड मर जाता है। क्या हो जाता है, टेस्टी वुड जो है ये मुरझा जाता है, जिसके कारण आपको जो है वहाँ खड़खड़ की तरह लगने लगना शुरू हो जाता है। अब जो है जो भी चीज़ आपका बच गया है, अभी डाइजेस्टिंग सिस्टम जो है आपका पूरे बचा हुआ है, तो अब जो है नेक्स्ट पार्ट में वो सारा टॉपिक जो है आपको मिल जाएगा। तो I hope, हम आशा करते हैं कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।